नमस्कार मित्रों, माता रानी की जय हो। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। मित्रों, आज हम आपको बताएंगे कि सुपारी से कैसे होता है वशीकरण। तो चलिए शुरू करते हैं। पर मित्रों ध्यान रहे कि मांस मदिरा का सेवन करके आपको ये विधि नहीं करनी है, और अगर आप विधि करने में असमर्थ है और वशीकरण हमारे आश्रम से करवाना चाहते हैं तो आप हमें बेझिझक संपर्क कीजिए, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। तो मित्रों, अब आ जाता है विधि के ऊपर। मित्रों, ये जो विधि है बहुत ही शक्तिशाली और बहुत ही प्रचंड विधि है। एक बार कर लेने से आपका प्यार आपका हो जाएगा। सबसे पहले सामग्री की बात करूं तो सामग्री के रूप में आपको लेनी है पूजा की सुपारी। जी हाँ, पूजन सुपारी आपको किसी भी पंसारी या किसी भी पूजन सामग्री की दुकान में आसानी से उपलब्ध हो जाएगी और दूसरी सामग्री आपको लेने की आवश्यकता नहीं है। बस आपको इस पूजा की सुपारी पे सामने वाले व्यक्ति का नाम पहले से ही अंकित कर लेना है। जी हाँ मित्रों, जैसे देख लीजिए हमने नाम अंकित कर रखा है। जैसे मैंने लिख रखा है रमेश, यानी कोई लड़की अगर वशीकरण करिए और उसके प्रेमी का नाम रमेश है तो आप रमेश लिख लेंगे। तो इस प्रकार से नाम आप पहले से किसी मार्कर से अंकित कर लीजिएगा और सुपारी को एकांत में लेके बैठिएगा। समय बता देता हूँ, किसी भी वार की रात्रि 12 से 3 बजे के बीच स्नान आदि से निवृत्त होकर पूर्व दिशा की ओर मुख करके आपको शुद्ध तन और शुद्ध मन के साथ बैठना है और इस विधि को प्रारंभ करना है। एकांत में बैठना है, आसन बिछाकर बैठ जाइएगा। और सबसे पहले आपको क्या करना है, इस सुपारी पे नाम अंकित करना है उस व्यक्ति का जिसका भी आप वशीकरण करने जा रहे हैं, उस व्यक्ति का स्पष्ट नाम अंकित करना है। और नाम अंकित करने के बाद इसे सीधे हाथ में लेके, इसे सीधे हाथ की मुट्ठी बंद करके उस व्यक्ति का अंतर ध्यान करते हुए इसे अभिमंत्रित करना है। जी हाँ मित्रों, मैं मंत्र बोल देता हूँ, मंत्र को ध्यान से सुनेगा, मंत्र में गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। जितना स्पष्ट आप मंत्र बोलेंगे उतना ही बेहतर आपका वशीकरण होगा। तो मैं मंत्र बोल देता हूँ। मंत्र है ओम सर्व सम्मोहनम सफल कुरु स्वाहा, ओम सर्व सम्मोहनम सफल कुरु स्वाहा, ओम सर्व सम्मोहनम सफल कुरु स्वाहा, ओम सर्व सम्मोहनम सफल कुरु स्वाहा। 108 बार आपको इस मंत्र का जाप करना है। नाम किसी का नहीं लेना। जी हाँ मित्रों, नाम इसलिए नहीं लेना क्योंकि आपने नाम अंकित कर रखा है और उस व्यक्ति का आप अंतर्ध्यान कर रहे हो स्पष्ट, उसका अंतर्ध्यान आपको मन ही मन में करना है, बहुत स्पष्ट अंतर्ध्यान करना है, जिससे कि वो ऐसा महसूस होने लग जाए कि वो आपके साथ विधि में ही बैठा और आपकी सहायता कर रहा है। आपको जैसे ये मंत्र बोलो उसके बाद आप क्या करेंगे, इसे अपने सिरहाने के नीचे रखकर सो जाएंगे। सुपारी अभिमंत्रित हो चुकी है, इसे सिरहाने के नीचे रखकर आप सो जाएंगे। रात्रि का कार्य आपका हो चुका है। अब आएगा अगले दिन का कार्य। सुबह जल्दी उठकर आपको क्या करना है, बासी मुंह इसके ऊपर 11 बार फूंक मारनी है। जी हाँ मित्रों, बासी मुंह आपको 11 बार सुपारी के ऊपर फूंक मारनी है। नाम जहां लिखा हुआ उस तरफ 11 बार फूंक मारनी है और 11 बार फूंक मारने के साथ बोलना है वश्यम। जी हाँ, हर बार फूंक मारने के साथ बोलना है वश्यम।
तो वश्यम बोल के फूंक मारे और फिर आपको क्या करना है, इसे साफ सुथरी जगह पर रखकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाएंगे। अब स्नान आदि से निवृत्त हो जाने के बाद आपको क्या करना है, इसे लेके जाना है सीधा किसी सुनसान जगह पर, ऐसी जगह पर जहां पे कोई आता जाता ना हो, जैसे हाईवे के आसपास आप जा सकते हैं और वहां जाकर आप इसे गहरा गड्ढा खोद के दबा देंगे। जी हाँ मित्रों, गहरा थोड़ा गड्ढा खोदिएगा जिससे कि ये वापस निकल ना पाए, और दबाकर सीधा अपने घर आ जाएंगे और घर आकर हाथ मुंह धोकर आप अपने काम में लग जाएंगे। ये कार्य आपको 10 बजे से पहले पहले करना होगा। जैसे ही आप ये कार्य करेंगे आपकी विधि वहीं पे समाप्त हो जाएगी और आप ये देखेंगे कि उसी दिन शाम तक वो व्यक्ति पूरी तरीके से आपके वश में हो चुका है और उसका मन पूरी तरीके से आपके वश में हो चुका है। वो चाहे कितना भी दूर हो, चाहे कितना भी पास हो, चाहे आपसे बात ना कर रहा हो या कर रहा हो, पर वो पूरी तरीके से आपके वश में हो चुका होगा, उसका मन पूरी तरीके से आपके वश में हो चुका होगा। आप ये देखेंगे कि आपका प्रेम वापस आपका हो गया है। बस अच्छी तरीके से कीजिए, माता रानी आपको जरूर सफल करेगी। मित्रों, अगर आपको भी ये लगता है कि आपके पार्टनर के ऊपर काला जादू है या किया कराया तो उसके ऊपर ये विधि असर नहीं करेगी। अगर आपको ऐसा लगता है तो आप हमें संपर्क कीजिए, आपको बताया जाएगा कि काला जादू है या नहीं है, और अगर होगा तो उसका उचित समाधान आपको दिया जाएगा। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। इसी के साथ जय माता दी मित्रों, अगर आप भी माता रानी को मानते हो तो कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें। चैनल Subscribe करना बहुत ही आसान है। स्क्रीन पर चल रही ज्योतिष से बदले जीवन की पिक्चर को प्रेस करें, आप हमेशा के लिए हमारे साथ जुड़ जाएंगे। जय माता रानी की।